झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर। आज मैं आपसे मेरी एक कॉम्पोजिशन की जर्नी शेयर करने जा रहा हूँ। इनफैक्ट बहुत दिनों से मैं सोच भी रहा था कि ऐसा एक शुरू करूँ सीरीज जिसमें कि मैं जो मेरे गाने हैं, जो मेरी कॉम्पोजिशंस हैं, उनकी जर्नी क्या है पीछे की। तो कल एक कमेंट भी आ गया सेंटोनियन प्रिंस अरोड़ा जी का, तो उन्होंने बोला कि मेरी जो जर्नी रही Suryakant Tripathi Nirala जी की कविता Baadal Raag को कंपोज करने की, मैं वो शेयर करूँ। तो आज मैं आपसे वो शेयर कर रहा हूँ। Thank you so much Prince आपकी कमेंट के लिए, और आप इतने प्यार से हर रोज़ जो भी व्लॉग्स में डाल रहा हूँ उनको देख रहे हो, अप्रिशिएट कर रहे हो, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट सब लोग, विकी को बहुत बहुत शुक्रिया, Deepak Sharma, Sahil, thank you all, thank you so much. आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। अर्पित भी है यहाँ पे, अभी जो मैं सामने नाम देख पा रहा हूँ मैं सबके बारे में बोल रहा हूँ। Thank you so much. तो उसकी जर्नी ये है कि 2012 की शायद बात है, 2011-12 के आसपास की बात है। तो एक मानसून फेस्टिवल हो रहा था दिल्ली में, जिसे कि हिमांशु वर्मा करवाते हैं। उसके लिए मेरी दोस्त शुमिता दीदी हैं, वो क्यूरेट कर रही थी। तो उन्होंने मुझसे बोला कि मैं एक मानसून पे कुछ सुनाऊं वहाँ पे। तब शुमिता ने कुछ मुझे पोएम्स दी, कुछ अलग-अलग पोएट्स की राइटिंग्स दी। उन कविताओं में जैसे ही मेरे सामने ये Baadal Raag आई, मैंने इसे पढ़ा और मुझे पढ़ते ही लगा कि अरे ये तो ऐसे लग रहा है कि जैसे मतलब इसे गाया क्या क्यों नहीं है किसी ने। मतलब अभी एकदम से उसे पढ़ते इतनी स्ट्रॉन्ग अर्ज मन में, इतनी स्ट्रॉन्ग फीलिंग आई कि उसे गा लूं बस मैं किसी तरह से। लेकिन उसके शब्द इतने कठिन थे कि मुझे पूरा दिन लगा उसको जुबान पे चढ़ाने में, इस तरह से कि वो बिल्कुल फ्लो में एक निकल जाए। ये बात है शो से एक दिन पहले की, जब मैंने ये कॉम्पोजिशन की। ठीक है, मुझे अगले दिन परफॉर्म करना है और आज मैं बैठा हूँ उसे कंपोज करने। मैं कभी-कभी ऐसा रिस्क लेता हूँ लाइफ में। सुबह बैठा मैं उसे कंपोज करने, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ रहा हूँ, पढ़ते पढ़ते शाम हो गई, 6-7 बज गए। मेरे ऐसा कहते हैं कि ना आर्टिस्ट को एकांत चाहिए होता है, या you know बिल्कुल आपको बिल्कुल पहाड़ों पे जाके कंपोज करना होता है, या राइटिंग करनी होती है, या कुछ भी जो भी आपका आर्ट है एकांत में जाके करना होता है। मैं भी मानता था ऐसा, लेकिन उस दिन, उस दिन मेरा ये भ्रम टूट गया, क्योंकि घर में बहुत लोग आए हुए थे। मेरी माँ थी, मेरे मेरा बड़ा भाई था, बड़ी बहन, जीजू और बहन का बेटा, तो ये सब लोग थे। और छोटा सा मेरा वहाँ पे दिल्ली में एक सेटअप था, वहाँ पे सब लोग मेरे पास आए हुए थे, पार्टी का माहौल था बिल्कुल। और उसी माहौल के बीच सब लोग आ रहे हैं, कमरे में जा रहे हैं, कोई खाना खा रहा है, बच्चा उछल रहा है, कूद रहा है, कुछ ये सब चल रहा था। और उसी के बीच मैंने गिटार उठाया। सुबह से शाम तक तो मैंने कविता पढ़ी और उसके बाद जब मैंने रात में गिटार उठाया, शाम में छः सात बजे के आसपास की बात है, गिटार उठाया और वो कुछ इस तरह से गाया गया कि जैसे वो पहले से ही कुछ कंपोज्ड था। मतलब मुझे लगा कि मैंने क्या किया इसमें। वो गिटार उठाया और बस गा दिया। वो मुझे भी नहीं पता चला कि मुझे मुझे कोई एफर्ट मारने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी उस गाने को कंपोज करने, उस कविता को कंपोज करने के लिए। तो ये छोटी सी मेरी जर्नी है इसकी। उसके बाद फिर अभी कुछ दिन पहले एक फिल्म आई है बम फाड़ करके, उसमें वो कविता, वो गाना फीचर हुआ है। अगर आपने फिल्म नहीं देखी है तो आप देख लीजिए, और गाना तो मेरे यूट्यूब चैनल पे है ही, आप जब चाहें उसे देख सकते हैं। वैसे मैं लिंक भी डाल चुका हूँ डिस्क्रिप्शन में, आप उसे देखिए और एंजॉय कीजिए। ये थी मेरी छोटी सी जर्नी Baadal Raag कविता को कंपोज करने के पीछे। Thank you so much. अगर आपको मज़ा आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर कर दीजिए तुरंत से। और अगर आप बिना सब्सक्राइब किए वापस जा रहे हो तो ये अच्छी बात नहीं है। आप आ रहे हो, वीडियो देख रहे हो तो सब्सक्राइब कर दो तुरंत से। बाय। झूम झूम मृदु गरज गरज घन घोर, राग अमर अंबर में भर निज रोर। झर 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 निर्झर गिरि सर में, झर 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 निर्झर गिरि सर में, घर मरु तरु मर मर सागर में।